Question is H C F of two numbers is thirty and their L C M is six hundred. If the sum of these two numbers is two seventy, find the two numbers. Question में क्या है कि H C F है हमारे पास thirty and L C M है six hundred और दो नंबर का जो सम है वो है टू सेवेंटी। तो यहाँ से पहले a into B की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, L C M upon H C F. Formula क्या होता है, L C M upon H C F, six hundred six hundred upon thirty, ठीक है। तो ये आ जाएगी हमारे पास ट्वेंटी, ठीक है। तो a into B की वैल्यू क्या आ गई ट्वेंटी और a plus B क्या है हमारे पास टू सेवेंटी। तो हमने ये क्वेश्चन ऐसे रिलेटेड क्वेश्चन लास्ट वीडियो में भी किया था, तो किसी को देखना है तो वो क्वेश्चन भी देख सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करते हैं, a into B के क्या करते हैं ट्वेंटी, मतलब a into B क्या वैल्यू है ट्वेंटी दे रखी है, तो हम इसके को प्राइम फैक्टर्स बनाते हैं। को प्राइम फैक्टर क्या होता है, जिसका HCF क्या होता है इक्वल टू वन होगा। अब इसके को प्राइम फैक्टर क्या बन सकते हैं, ट्वेंटी इंटू वन बन सकता है एंड फोर इंटू फाइव बन सकता है। फैक्टर इसके और भी बन सकते हैं, टू इंटू टेन भी बन सकता है, लेकिन उनमें HCF क्या होगा वन नहीं होगा। हमें क्या लेना है, इसके सिर्फ को प्राइम फैक्टर्स लेने हैं, ठीक है। Then अब ये ट्वेंटी और वन, ट्वेंटी और वन को इसका जो HCF है उससे हम मल्टीप्लाई करते हैं, थर्टी एंड थर्टी, ठीक है। ये मल्टीप्लाई हम क्यों करते हैं, क्योंकि अगर हम कोई भी नंबर को यहाँ पर ऐसे नंबर निकालना होता है तो उसको हम HCF से मल्टीप्लाई करते हैं और हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू आ जाती है, ठीक है। तो ये क्या वैल्यू है हमारे पास, ए इंटू बी के फैक्टर्स दिए हुए हैं, ठीक है। फैक्टर हमने फाइंड आउट करे हैं, तो अब हम यहाँ पर वैल्यू करें तो ये आ जाएगा सिक्स हंड्रेड और ये आ जाएगा थर्टी। अब इन दोनों का अगर हम सम करते हैं, जो सम आएगा तो वो क्या आएगा सिक्स थर्टी, बट हमें क्या चाहिए सम टू सेवेंटी चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा रिजेक्ट हो जाएगा। Then हम सेकंड जो पेयर है वो ट्राई करते हैं, फैक्टर फोर और फाइव, HCF क्या है थर्टी, थर्टी से इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा वन ट्वेंटी एंड ये आ जाएगा वन फिफ्टी। एंड अब हम दोनों का सम करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा सम is to seventy, और यही हमें सम चाहिए था, ठीक है। तो हमारे पास दो नंबर्स क्या आ गए, ए रेशो बी की जो वैल्यू आई हमारे पास one twenty ratio one fifty. उसने दो नंबर्स पूछे थे हमसे, फाइंड the two numbers, तो ये हमारे पास ये दो नंबर्स आ गए, ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है, thank you.